रुश्र विध्याले के इस पांच दिवस्ये विध्यार्थी कार्यशाला के उद्धाटन सत्र में मैं हमसे जुड़े सभी प्रतिभागियों का स्वागत करती हूँ और अब हमारे साथ उद्धाटन सत्र के मुख्य अकिती महामயिम शृकलाज मिष्र जी जुड़ चुके हैं मैं महाम केम राजियपाल महोदे से इस कद स्वाट की आग्या चाहूंगे अब मैं कोर्ण फकनेडियों का दिवस्ये विश्रुद्धायले की तरफ से राजिपाल महुदे तता हमारी विश्विध्याले के खुलाधी पती कल राज मिश्विध्याले के स्वागत करते हुए हम सब धर्शत हैं आपके खुशल माग दर्शन में विश्विध्याले तता राज्ये दौनों उन्नति के और अग्रसर है आपके विशेष प्रेड़ना से राज्ये में आंगे सार्ये के साथ ही शिक्षा की दिल्षा और दशा दौनों तुझी से बेहतरी की तरफ बढ़ रही है और अब अधिक देड़ना करते हुए हम आज के कालिकरम की शुरुवात करते हैं सर्व प्रथम मैं माननी खुलपती महोदे से आग्रे करूंगी कि वो महामहीम राज्येपाल तथा हमारे विश्विध्याले के खुलाधी पती का स्वागत करें तता साथ ही अनुरोध है कि मानमे मुल्य की सिख्षा के बारे में जानकारी देते हुए विश्विध्याले द्वारा अभी तक मानमे मुल्य की सिख्षा के लिए कि गए कारियों में महामहीम को अवगत कराएं हमस्कार सची वाले परिवार के सब्सक्राइब मेरे साथ ही श्री वाईएंशिंग जी टेक्निक शूश्री अलकाश्वामी एम ओनलाइन वर्प्षोप की तियारे में लगी सारी इनकी टीम कि इस ओनलाइन प्रशाण में लगे श्री धर्मंद्र याद्व लिकानेर टक्निक की विश्विद्याले परिवार के सब्सक्राइब मैं सब्सक्राइब के माधियम से मेरी अपनी तरह एन बीट्यू परियार के तुरप से हार्दिक स्वागत कर अपने परिवार के मुख्या के रूप में जुमवारिक का निर्वन करते हुए आशिरवर्द देने का समय निकाला इसके लिए ओनलाइन वर्क्शोप में लगी टीम एन सात्राओं को प्रिणा मिलेगी उस्सावर्दन होगा पहली बार किसी कारेक्रम में मान्य राजिपाल महोदे का आशिरवाद प्राप्त हो रहा है। मान्य इकलादी पुति में होते हैं, बीट्यू देश का पहला विश्विद्याले हैं, जिसके सभी शंकायों में, यानि इंजिनियरिंग, MBA, MCA, B. डिजाइन के सभी महाविद्यालियों में मान्य मुल्यों का पोर्स अनिवारी रूप से लाग हुए। मान्य बीट्यू देश का पहला विश्विद्याले हैं, जो इस तरह का पांच दिन का ओनलाइन वर्क्शोप आयुजित कर रहा है। जात्रों के लिए वह भी कुर्णा जैसी महामारी की बीच में इस वर्क्शोप से लगभग 5000 विद्यार्ट्य वह उनके परिवार उम्मान्य मुल्यों के आधार पर जीवन जेने के लिए प्रेदेश किया जाएगा। इस विशे की और जनकारे रिखने से पहले मैं थोड़ी सी उसकी घूमिका में समाज की स्थिति के बारे में नियुदर किता हूँ। इस समाज की इस सब में स्थिति देखें तो हमने पिसले वर्सा में बहुत विकास किया है। हमारे सुधा बड़ी है, इन्फास्टेक्चर अच्छा हुआ है, सड़के अची हुई है, धर में रहने के व्योस्ता अची हुई है, रेल है, यातायात के साधन है, तक्नीकी है, पिग्यान है, इसमें बहुत सी बड़ोतरी हुई है। अगर शिक्षा को देखें, तो प्राइमरी शिक्षा से लेके विश्य विध्याले महावध्याली शिक्षा में बहुत बड़ोतरी हुई है, और हमारे यहां पर पढ़ने वाले चात्रों की शिंख्या लगातार बढ़ती जारी है। यह हमारे लिए बहुत सुखद विश्य है। यानि हम निरंतर, सुईधा और शिक्षा दोनों में उनन्ती करते जा रहे है। लेकिन मैं दूसरे प्रक्स को तरफ देखू, तो समाज में ब्रिश्टाचर बढ़ रहा है, व्याभीचार बढ़ रहा है, हांतकवांद बढ़ रहा है, सहन सिल्ता बढ़ रही है, तनाव बढ़ रहा है। यानि एक तरफ हम सिक्षा में और सुईधा में दिनों दिन उनन्ती कर रहे हैं, लेकिन उसी के साथ साथ हम समाजिक जीवन की तरफ देखें, तो नियतिक मुल्या, सल्सकार, इसमें हम समाज के रूप में है कि समाज का कितना विकास हुआ है, उसमें दिरंतर नीचे जा रह है यानि इन दोनों के खाई गया बढ़ता जा रहा है, समाज में इस वज़े से क्रेश्टारी प्रेशन ये पैदा हो रही है, इसको ठीक कैसे किया जाए, इसको ठीक कैसे किया जाए, ये विशे सभी सिक्षा विद्धों के लिए बहुत महत्वपून हैं, इस विशे को का दो गज्टै ये मैं मूह लूप से प्लब्य ने टीन को तेंटे आपता कव है और मानव के अमानी विभार का वश्ण के खें तरह मानव के मान आ नि गञार कभ ये सबसे जब्जा सुब्स होता है तो इसको शहर में कोई अंधेरे से भैनी लगता अगर कोई व्यक्ति थोड़ी देर उसके लगातार पीछे चले अंजान व्यक्ति तो अगर वही व्यक्ति उसके पास आके खड़ा हो जाए तो उसे डर लगने लगता है और यह व्यक्ति मुश्क्रा के रेक साइट में चल दे तो उसके मंद में भेव्याप्त हो जाता है इसलिए कि उस व्यक्ति का आचरण निश्चित नहीं है यानि मानव ही ऐसा है जिसका आचरण निश्चित नहीं है इस आचरण को निश्चित कैसी किया जा सकता है इसमें शि जैसे जो पेड़ है पोदे है जैसा बीज होता है वेसी पेड़ ये पोधा होता है जानौर है तो जैसा वंस होगा नसल होगी वेसी ही जानौर होगा लेकिन मानव के लिए ऐसा सम्भूव नहीं है मैं कुदाण के लिए कि अगर घाय है तो साकाहरई होगी शेर है तो मासारई होगा इसका उल्टा नहीं हो सकता शेर घास नहीं खा सकता और मास नहीं कि जिसके माता पिता शाकारी होगी निष्टित रूप से सायथ हमेसा नहीं चाह सकते हैं यानि मानों का जो आचरण है वो निष्टित नहीं है उसका आचरण को निष्टित शिक्षा और उसके माध्यम से ही किया जा सकता है इससिए को ति देखें तो तीन चीजह मुझे ज्यार में आती है एक समझ का विशली है कि करने को समय कि कर ला क्या है कि मुली आधारित कोशल होना चाहिए मुली का निर्देशित कोशल होना चीए लेकिन वर्तमान में इसकी इस्तिती सब्सक्राइब हो रही है बिजली बनाने का फार्मुलय से बॉम्ब भी बन सकता है तो फार्मुला तो अपने आप इनर्ट है ये तो इसकο उप्योग आणे वाले की बिजली बनाके प्रॉक्त करता है या बंब बना के विद्वास्त करता है यानि मुल्य के विहिन पोसल समाज के लिए बहुत घातक भी हो सकता है हमको समझ में आता है कि मुल्य आधारित शिक्षा मेहतोपूर्ण है अगर समाज में हम देखें कि समाज में जानतर जो दुफ का कारण है क्या सुईधा की वज़े से है या संबंद का निर्वान न करने की वज़े से है तो हमको ध्यान में आता है कि ज्यादा तर जितनी भी समिश्या है वो समाज में संबंद का निर्वान पूर्ण रूप से न करने के अभाव में आता है जैसे मैं उधान के रुपे कहूं कि घर में पति-पत्नी में अगर जगडा हो रहा है और उसके एयर कंडिशन को हम शुरू कर दें तो जगडे को ठंडा नहीं कर पाएगा जगडा तो उसके मानुवय व्याहा वो संबंद का निर्वन करने से ही संब्भव हो सकता है इसलिए हम कह सकते हैं कि मानुवक्त को सुईधा भी चाहिए और संबंद भी चाहिए इसकी परकरती जानवर से भिन हो सकती है तो जानवर को सरफ सुईधा ही चाहिए जब उसके भूख लगती है तो खाना चाहिए और परिस्तितिया ऐसे हो तो कुछ सरण के लिए उसको आसर मन् felt ? वी संब्र पूर नहीं चांते हैं लेकिछ सब्राइमें जानकारी होने की वज़य से समब्द में वो जी नहीं पाता है है जानवे अध्यान में आता है कि सब्रही लोग का अध्य से तो शु efficee intra होना है लेकिन इस सम्मझ के अभाव में वह ऐसा करनी पाते एक हम को समाज में दो तरह की व्यक्तित देराते हैं यह वह तो सुधा विहीं नहें, नहीं होने से वह दुक्की हैं उंद्रेदर है लेकिन हो ना तो सबी लोग सुखी शंपन चाहते हैं सुखी और समर्द होना चाहते हैं सुखी और समर्द होना चाहते हैं यानि सभी व्यक्तियों की जीने का उद्धिश है सुखी और समर्द होना है यह तो सभी का आएक है लेकिन जिस तरह की समाज की इस्तिती है उसको ध्यान में लग देते आता है कि व्यक्ति को सुखी और समं आचीज देखते दियान को कि सम्द्रेंद के उसको क्या करना चाहिए और दोनों से पालण करने करें विग कि- यह प्रयृर्टि तोनों की प्राइरोट्टी पहले नंबर पर यह थे बहुत मेहतलृ कभी-कभी ऐसा लगता है कि हमारी जो सारी एनदर्जी है वेक्ति की वो सुष्वेधा संगण में लगा रहा है मैं अधान जब साइब लगते वे उसके मन में यह भाव है कि सुष्वेधा के से ङए संबंद ठीक हो जाएगे और इसी समझ की वज़े से जो वातावन बनता है वो समझ का निर्वन नहीं होने इसकी वज़े से सुईधा तो है लेकिन समझ का निर्वन नहीं होने से रेक्ति सुखी नहीं हो पाता है इस विश्य को समझने के लिए इन तीनों इस्तिती में किस तरह से जीवन जिना है यह शिक्षा के माध्यम से सपीत हो सकता है आजीवन में चार इस तरपे उससे जीना होता है तुर पूरे समाज में इस तरह से रहता है उसमें हरमोनी के साथ रह सके और फिर जिस प्रकरति में हम रहते हैं नेचर में एक्जिस्टेंस में हम रहते हैं उसके साथ में हार्मोनी के साथ में रह सकें इन चार इस्तर की हार्मोनी को समझने के लिए शिक्षा ही एक इसा माध्यम है जो इनको समझा सकता है है कि व्यक्ति अपने में आप में कैसे संपूम्ण रूप से आर्मोनी मेरे सकता है यहम्म हमारा आज का विद्यार्त अपक्तौन का और समता का निर्धार कर पाता है और उसको हांक करने के लिए ک Potential के गुल वह को सब्सक्राइब लिए सब्सक्राइब जो परिवार में जी लगता है तो सम्माद और सब्सक्राइब में भी नहीं हो सकता समाज की इस्तिती को थोड़ा सा ध्यान में देखे तो मुझे गुदार ध्यान में आता है एक विक्ति एक रात में पेड़ी के कुछ वेश्टु ढूंड रहा था जो जानकार लोग आसपास आये तो भी इसकी वस्तु को ढूंडने लगे कि मेरी इंगुटिक हो गई है तो एक ने पूछा कि आप बताएं आपकी इंगुठी यहीं करी थी कि आप शियोर हैं पक्का है उन्हें कर नहीं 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 तो दूसरी तरफ उधर अंधेल थी तो ब में डूंड़ता है उसकाइज शुषा देजके शुषां करता है तो जो शुष्ण के माध्यम्षे होता है और इन चारों इस तरफ से एक हार्मोनी में कैसे रह सकता और और उसके संस्कार पे दो काँए हार्मोनी होता है पुद में परिवार में समाज और प्रकृति के साथ अगर जी पाता है तो स्वयम भी खुश होता है तो भी दूसरों को प्रिशन करता है इस तरह से वगर सुधा का आंकलन ठीक ठीक से कर पाता है और रेस्ट आप नेचर को ध्यान में रखता है कि मुझे कितनी सुधा के इस तरह कि हार्मोनिक के साथ जीना कहते हैं इस वर्क्षोप के माध्यम से और इन चारों वीश्यों को पांस दिन तक लगाता चात्रों को बताने वाले हैं कि चार इस्तर की हार्मोनी को समझें और इस हार्मोनी को जी के रह के देखें और अपने आप देखें कि क्या ऐसा जीना सुम्भव हो सकता है कि इन चार दिनों में लगातार चार्चा के माध्यम से और विद्यार्शों के मन में उत्पन होने वाले से करते हुए वो खुद अपने आधार करें कि इसा होना चाहिए रखिए इसमें जो मोडल आपके सामने रख रहा हूं मानने ये वोटि के सिस्तानों में लागू किया जा सुकता है और उन्होंने उनुभो के आधार पर ये पाया कि इससे चात्रों का अपने आप में संस्तान के पूरती उनका सब्सक्राइब बढ़ता है और सेयों के अब साथ में काम करने की भावना उत्पन होती है कि जो भी से बात कहीं जाती है वो इनुवर्सल है इनुवर्सल से मेरा मतले है कि यह हर वेक्ति पे लागू होती है हर समय लागू होती है और हर स्थान पे लागू होती है जैसे मैं गाओंगो मुझे समान चाहिए तो जैसा मुझी समान चाहिए वैसा हर वेक्ति समान चाहि और रात में नहीं चाहिए या दूसरे दन नहीं चाहिए यहां तक कि नीद में आई तो भी हम अपने आप में उसको परदास नहीं कर पाते इसी तरह से वह समान जैसा दूसरे को चाहिए बहुत है इसलिए यह जो भी इसमें जिन विश्यों पर चाहिए यह इंसान की मूल भूद्ध के रूप में प्रस्तूत की जाते हैं यह किसी विश्यज पिंद्रधन के संस्ता पिंद्र भर नहीं है सब रूप से सम्माग रूप से लागू होते हैं इसको कई संस्तानों ने निने रिंग के कई संस्तानों ने लागू करके दिखा है और उसके बहुत अच्छे जल सामने आये हैं कि की करने यहां में रखते हैं कि ने ने भी इस विश्यको लागू किया है और उसके क्या द्यशन के लिए इस वर्शोप का आयोजिन और इस वर्शोप आयोजिन से लगता है कि बच्चा हार्मोनी से जीने की शिक्सा के साथ में इसको जी पाएगा मैं इसको अगर एक सब्सक्राइब को समझे लें कि मेरे अकेले की सुखी से सुख नहीं है संपन्ता नहीं है सब्सक्राइब को रखके इस कोश को पढ़ाया समझाया जा रहा है अगर इसले दो सालाओं में जब से भी कंद्यर टक्निकी विश्वी द्याले बना है इस विश्वी द्याले ने जो अब तक कारे की है उसकी रूप रुखा रुखा रखूं उससे समय में पहले में आपको एक जानकारी रखना चाहूंगा कि देश में बहुत से शिक्षा आयो सामिल कैसे कर सकते हैं इस तरह का मोडल सामने नहीं दे पाए अब भी जो नई समिति की कोड़ की चर्चा हो रही है इसको भी भारताधारित इस शक्सा मुल्यादारित शक्सा कहा गया यह सिक्सा शातर तक कैसी पहुची जाएगी वह मोडल अभी तेक प्लियर नहीं पर जिस मोडल की मैं चर्चा कर रहो जो आपके साथ ने में रखा है कि चार इस तरह की अगर हार्मोनी के साथ कर्चे को हम त्यार करते हैं उसकी हो सम इतमानव आचनक केसाथ दिशकता है वह अपने seldom करने के लिए वह आपने आपको त्यार करता है पर सरमपुरव कश्म से ज़्यादा करता है तो इस ऑघ्ल को समर्दि कहते हुँ का समझत हो कि कि इस तरह के माध्यम से इस रूप से चात्रों में उनके जीवन में इस रूप में पूरे ब्रह्मान की एक पिकाई है यह समझ विक्षित होगी कि उसकी जो जुमवारी क्या है और उस जुमवारी के साथ में अब भागी दरी करते हैं कैसे जी सब्सक्राइब मानिय मुल्यों में बहुते समर्पण के भाव से काम किया है कि हमारा इंजिनिरिंग एंबी एंचे प्रोफेशनल कोर्शेज का इस विद्याले है लेकिन हमने मानिय मुल्यों की अलग से फैकल्टी की स्तापना की है पूरे विश्व विद्याले में पांच जगे नौडल सेंटर तेकी है जहां से इस विश्व के माज़यम से सिक्सकों की ट्रेनिंग हो सके चात्रों के लिए वर्क्षब हो सके हर महाविध्याले में एक युनिवर्सल हुमिन विल्यू का सेल बनाया गया है जो इस शिक्सा के बाद में उसके एक्स्टेंशन की रूप में चात्रों को समझिक काम से जोड़ सके आए बसे चिए सरस्ट लिखने कहा नहीं है इसको पढ़ने लिखने के साथ समझते सभर समझते और समझ के निर्वन करने चारी के हमारे अशक्तित्या थी लिःह सब्सक्राइबả्र माद्या मिस्टेशन को हम्में कुरुण करते हैं इसलिए दो वर्सों में मैं समझता हूं कि यह जब तक अध्यापक तक नहीं जाएगा तीचर तक नहीं जाएगा वो इसको समझ के जिएगा नहीं तब तक वो विद्यार्थी को प्रभावित नहीं कर सकता उसके लिए हमारे शिक्सों की इस वीशे की ट्रेडिंग होनी चाहि जारिस्तिर की जीयून पे शथत्त ट्रेंइंग ली है और शथत्त ट्रेंणिंग के लेने के बाद इस वीशे को जीयून में जीते हुए कर रहे हैं आध जिस वर्क्शोप में हम सामिल हुए हैं बच्चों का ओनलाइन वर्क्शोप करना अपने आप में बहुती मुश्किल कारे इस विश्य को ऑफलाइन भी समझना महुत मुश्किल होता है लेकिन ऑनलाइन समझना और समझाना बहुत ही मुश्किल है कि इसले कई दिनों से कारे को करने में लगी है मैं देख रहा हूं को कृति दन साम को मिलके ट्रेंग करते हैं आपसे बाचित करते हैं कि इसी वर्क्षोप का नितिज़ा है कि यह सारे सिक्षक इस वर्क्षोप से निकल के आये हैं इसलिए इसे सम्मर्पन भाव से अपने जुमवारी मानते हुए अगर मैं पूरी उनिवर्सिटी को देखों तो लगबग 20% अध्यापकों ने इस को को किया हुआ है यानि इसको क को पढ़ाने वाला हर अध्यापक आठ दन का रिग्रस को निकला है सुबह नौबे से लेके साम तो साथ पर चार इस्तर के जीन पर ही चचा होती है और उस चाहिए को लेने वाले जो रिसोर्स परसन है वो इस विशे के एक्सपर्ट है एक बहुत और दरों के साथ कहना चाहूंगा कि वह किसी तरह का पारितोसिक नहीं लेते इसको दिया है उसका इसमें पारितोसिक के रूप में प्रेस कर रहे हुआ है उसकी विद्याले भी उस तरह के रिसोर्स परसंट त्यार कंड में लगा हुआ है इसलिए वर्क्षोप में 43 अध्यापकों ने उसके हायर इस्तर की टेंडिंग ली है उसमें से कुछ लोग रिसोर्स परसंट की त्यार हो रहे है हमारी जो फैकल्टी है उसने ये तेह किया है कि इस पोर्स को इलेक्टिव के रूप में कुछ हायर समिस्टर में भी लगू किया जा सकता है उसके लिए तैयारी कर सकते हैं और अन्त में मैं मानिया प्लादी पति महद्य से अनुरोद करते हुए कि आप समय समय पे हमारा मार्दशन करते रहें ताकि हम इस कारेक्र में भलो पाएं इस तरह की और कारेक्रम कर पाएं बहुत-बहुत आवाज कि अधेका संक्षिप्त किंतु प्रभावी तरीके से सारी जानकारी देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद कि.